नमस्कार आता आप स्वास्रिया काल स्वागत आपको मैंट ब्रेंस पे इंडिया इस बेस्ट ओनाइन लॉर्निंग प्लाटफर्म जहां आपको मिलता है किंडर गार्टन से लेकर 12 तक का सार एजुकेशन आप्शिडूटली फिर आपको सुदेंस हमारे चैनल के थूरू हमार इस माध्यम के तुरू आप पढ़ सकते हैं अपने स्कूल एक्जामिनेशन बोर्ड एक्जामिनेशन और कमपटिटिव एक्जाम्स के लिए इन तीनों ही एक्जामिनेशन को कवर करने के लिए आपको हमें कुछ भी पे नहीं करना पड़ता है सिर्फ अच्छे से महनत से ल करते हैं तो उसे अपने फ्रेंशन फामिली में शेयर जरूर करें ताकि वो भी पढ़ सकें वो भी आगे बढ़ सकें हमारे देश का बढ़ियां से विकास हो सकते हैं चलो आज के कहानी क्या है तो भाई आज के सेशन के कहानी बहुत सिंपल है अपन आज क्लास एथ के ज्यादा समय में आपका वेस्ट नहीं करूंगा अपन शुरू करते हैं पहले बात तो थोड़ा सा थोरेटिकल पार्ट देख लेते हैं और में आउट में होता क्या है और में आउट और में आउट प्रॉब्लम्स आर वेरी कॉमन इन कंपर्टिटेव एक्जाम्स आपको य इनकी समस्या में इस टाइक पर कोशन में आपको करना क्या होता है अल्ड़ टॉम्स एक्सेप्ट फरस्ट फॉल और स्पैशिफिक रूब और पैटर्न जो सारी टॉर्म्स होती यह बहीं पैटर्ण फॉलो करती हैं आप जैसे आपने सिक्वेंस सिरीज में भी देखा है rule or pattern is called the odd term or the odd man ठीक है जो भी आपका है और वही आपको identify करनी होती है these problems can be classified into three types a alphabet problem जहां पर आपको alphabets में ढूणना होता है कौन सा odd one है word problem जहां पर आपको words दिये होते हैं यहां पर word problem का मतलब वो नहीं है कि अगर सुनीता के पास 40 रुपए है उसने 20 रुपए की शॉपिंग कर ली तो कितने रुपए बचे ऐसे वाले word problem नहीं words यहां पर जो specific words जैसे आपने for example deer cow उसके बाद tiger और वफेलो रख दिया तो deer cow और वफेलो क्या है हर भी वोरस है tiger इस काने वोरस तो वह हो गया odd man out या odd man out numbers को भी इसमें use किया जाता है चले कुछ examples है यहां पर आपके समक्स जिनको अपन यहां पर try करेंगे और understand करने की कोशिश करेंगे अब यहां देखिए b c d e f g h at the first instance जैसे आप इसको read करोगे आपको लगेगा a b c d e f g h सब कुछ तो सही चल रहा है इसमें odd one कौन है पर आपको beyond sequence सोचना है probably अगर आप यहां पर थोड़ा सा सोचेंगे तो जो एक basic type of question इसमें आता है वो आता है consonants और vowels का इसमें e is the only letter which is a vowel whereas all others are consonants तो b c d b consonants family से है f g h b consonant family से है तो e इकलोता है जो vowel है इसलिए वो यहां पर odd one out की category में आ जाता है चलिए clear हो गया मामला जी सर कोई खास दिखकत तो नहीं सर चलिए बहुत बढ़िया अब इसके बाद देखते हैं second question क्या बोल रहा है हमें आपके पास w u है d b है o l है r p है की और इस तरीके से group बने हुए हैं ठीक है अब इसको आप अगर evaluate करो तो आपको क्या देखेगा की u के बाद इन्होंने v छोड़ा और w लिख दिया ठीक है b के बाद c छोड़ा d लिख दिया l के बाद m छोड़ा n छोड़ा m n फिर o लिखा ठीक है तो आप यहाँ पर अगर list बनाए कौन-कौन से letters को छोड़ा गया है तो m और n को इन्होंने leave out कर दिया o लिख दिया a p के बाद q को leave out करा r लिख दिया i के बाद j को leave out करा k लिख दिया l के बाद m को leave out करा n लिख दिया if i check the pattern यह जो o l वाली जोड़ी है इसमें इन्होंने 2 letters को leave out किया है जबकि बाकी सब में एक-एक को लीव आउट किया है which in itself is a odd thing ठीक है? odd का मतलब यहाँ पर क्या होता है? कि जो normal flow चल रहा है उसको छोड़ के कुछ और करना अब भया आप एक-एक को छोड़ के चलने की बात कर रहे थे आपने एकदम से दो छोड़ दिये तो वो odd बन आउट हो जाएगा तो हमारा अंसर क्या होगा? O, L Is this clear? कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ पर जरा से भी नहीं साच चलिए Example 3 देखिए Red, Yellow, Blue, Green अब इन टॉपिक्स में इन क्वेस्चन में Basically बहुत बार क्या होता है? आपको थोड़ा सा अपना General Knowledge भी अच्छा रखना पड़ता है इससे यहाँ पर आप देखोगे Red, Yellow, Blue, Green में आप सोचोगे क्या ही odd है Red, Yellow, Blue, Green सब तो ऐसी लग रहे हैं तो basically यहाँ पर आपका थोड़ा सा बच्पन का ग्यान याद आना चाहिए आपको कि जो Yellow कलर है It is not a primary color Not a primary color जबकि Red, Blue और Green are primary color So therefore, Yellow आपका यहाँ पर odd one out होगा Is this clear? अंसर क्या है? अंसर है Yellow because it is not a primary color जबकि बाकी तीन, Red, Blue और Green are a part of primary color family तो यह अगर लोज यह अपना अगर General Knowledge अगर अपन का सही नहीं है अपन को याद नहीं है तो फिर दिक्कत आ सकती है चलिए अब यहाँ देखिए अपन क्या करेंगे Next Question को देखते है Example 4 कह रहा है Apple, Potato, Orange, Mango, Cherry Very Simple, छोटा बच्चा भी बता देगा कि जो पोटाटो है It is from the vegetable family Whereas all others belong to fruits family Hence यहाँ पे पोटाटो को अपन as a vegetable odd one out मान के यहाँ से क्या कर देंगे अलविदा कर देंगे चलिए इसी के साथ अपन करते है Screen को clear And let's move to next question चलिए फिफ्ट एक्जामबल अपना यहाँ पे अपन से words बोल रहा है जिनमें हम उनको odd one out बताना है Include का opposite होता है Exclude तो यहाँ पे हमें पता चला कि यह opposite लिख रहे हैं लेकिन क्या यही pattern सब जगा चल रहा है वो हमारा बड़ा सवाल होगा Import का opposite export बिलकुल ठीक है भाईया pattern के हिसाब से है Admit का deny बिलकुल ठीक है भाईया Scared का afraid Now scared means डरा हुआ Afraid also means डरा हुआ तो यहाँ पे जहाँ opposite या Antonyms बोल रहे थे यह भाईया synonyms लिख दिये या परियावाची लिख दिये इनको हम क्या कहेंगे कि जनाब आप हैं हमारे odd one out तो यहाँ पर लिखोगे scared afraid which is a pair of synonyms उसको हमने odd one out बोला क्योंकि बाकी सब में आपने क्या लिखा है opposites को बताया ठीक है चलिए screen clear यह हो गए अपने कुछ words वाले कुछ numbers वाले example देखो 1, 4, 9, 16, 25, 37, 49 1 is 1 का square 4 is 2 square pattern में चल रहा है 2 square, 2 cube क्यों होगा भीया 2 square, 9 is 3 square 16 is 4 square 25 is 5 square 37 is सर यह 6 square plus 1 हो जाएगा जबकि 7 यहाँ पर लाश वाला है 7 square ठीक है तो कुल मिला के जैसा कि हमने देखा आपने सर हाइलाइट भी कर दिया है कि जो 37 है it is not following the pattern of writing the square numbers तो हैंस 37 would be our odd one out तो यहाँ पर हम स्क्रीन क्लियर करेंगे 37 को हाइलाइट करेंगे reason being कि भाई साब बाकी सारे जो अपने numbers यहाँ पर थे वो सब किसी squares के pattern को follow कर रहे थे जबकि 37 किसी का square नहीं है तो वो list में यू ही आ गया था गलती हो गई मतलब हाँ पर 36 होना चीज़ा चलिए moving forward example 7 कह रहा है 8, 27, 64 again अगर आप इसको evaluate करें तो 8 is what sir 2 cube ठीक है what is 27, 3 का cube what is 64, 4 का cube what is 100 sir 100 is 10 का square not cube 125 is 5 cube 216 is 6 cube and this is 7 cube तो जब हम list बना रहे हैं सारे numbers के cube की किसी के square को लेके आना उसे odd 1 out feel कराएगा तो हमारा answer होना चाहिए 100 that is 10 square is this clear any problem so far जरा सी भी नहीं साथ चली बहुत बढ़िया screen को उपन clear करते है example 7 अपना समाप्त हो गया और probably यहां से हमारी example 8 की बारी आजाती है example 8 को अगर आप देखेंगे तो यहां पर आप देखेंगा pattern क्या बन रहा है 12 वेस आप कह सकते हैं 6 2 जा 6 3 जा लेकिन फिर 21 6 का table follow नहीं कर रहा है तो यह अपना नहीं हो सकता maybe यह 3 से divisible है यह भी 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 3 से divisible है पर 34 3 से divisible नहीं है so in a list of all the numbers that are divisible by 3 or you can also say that in list of all the numbers that are multiples of 3 this 34 has no connection no रिष्तिदारी with 3 तो that is why it is a odd one out किक है कोई दिक्कत जरा से भी नहीं से बाकि अगर आप देखोगे बाकि सारे numbers आपके रिष्तेदार है यानि 3 के multiples है या divisible by 3 है जैसे भी आप कहें तो वो answer हो सकते है पर यह नहीं हो सकता odd one out चलिए next देखते हैं अब यहां से हमारे exercise 8.3 शुरू हो रही है and we have to find the pattern and then check की हमारा answer क्या होगा odd one out में चलिए ए के बाद आपने बी छोड़ा C लिखा बी के बाद आपने C छोड़ा D लिखा C के बाद आपने D छोड़ा E लिखा यहाँ पर आप देखो के D के बाद आपने E F दोनों को लीव किया G लिखा यहाँ पर E के बाद F छोड़ा G लिखा F के बाद G छोड़ा H लिखा तो pattern के हिसाब से this DG is the only pair of letters which is having gap of two alphabets बाकी सब में gap कितना है one alphabets का है तो इसको odd one out कहना समझदारी होगी clear अगर मामला जी सच चल यह second question देखते हैं second question कहाँ BCD, CDE, DEF and EFG अब इसमें क्या odd one out हो सकता है ठीक है देखो अब यहाँ पर देखो अगर आप इसमें odd one out चेक करें तो इसको अगर आप चेक करें इसके पास E है ठीक है इनके पास E है और इनके पास E है यह पहला वाला जो BCD है is the only one which does not have E तो साल अगर ऐसे match करेंगे तो फिर तो इसके पास D है इसके पास D है इसके पास D है इसके पास नहीं है बात तो ये भी ठीक है तो अगर हम ऐसे match करेंगे तो इनके पास C है इनके पास C है इन दोनों के पास नहीं है तो वो हट जाते हैं F वाले case में इन दोनों के पास F है तो वो हट जाते हैं तो probably यहाँ पे हम यह भी कह सकते हैं कि E इनके पास एक vowel दो consonant है ठीक है ठीक है चलिए देखो बहुत बार ऐसा होता है कि आप जब इस तरीके के सवाल आते हैं तो थोड़ा सा कन्फ्यूस हो सकते हैं ऐसा मना नहीं है आप में से बहुत लोग अभी भी एग्री नहीं करेंगे कि सब बी-सी-डी क्यों है अगर ऐसा है तो फिर आप एफजी को भी रखिए वो भी तो ऐसा ही जिसमें कि तीन में डी है उसके पास नहीं है बात आपकी यह ठीक है लेकिन अब मैं वैसे सोचू तो इसके पास दो कॉंसोनेंट एक वावल का गुरूप दो कॉंसोनेंट एक वावल का गुरूप जबकि वह अखेला है जिसके पास तीनों कॉंसोनेंट है दिस कान भी वन लीजन आफ मेकिंग बी-सी-डी ओड़ वन आउट चलिए गुट तो गो क्वेशन नमबर टू समाप क्वेशन नमब आपनेयम के बाद सब्सक्राइब लिखा एइच चोड़ा आई लिखा ज चोड़ा के लिखा यल के बाद आ अपने एम लिखा री चोड़ा एस लिखा तो वाट शूड़ा आट्स बिदांसर से यहां एम-एन-क जो जोड़ी है इनके पास कोई भी गैप नहीं है जबकि बाकि सारे जो टर्म से बाकि सारे जो अपने यहां पर आप कह सकते हो expressions हैं उनमें सब में one is left out and the other one is written वो pattern follow हो रहा है तो इसलिए हमारा answer होगा LMN चलिए screen clear हो जाती है question number 3 अपना समाप्त हो गया question 4 is about Venus Jupiter Mercury Pluto Moon Neptune answer क्या होगा इसका sir अगर Pluto को ही माना जाए अपना वो planet तो in that case all of them are planets this is the only one which is a star logic यह हो सकता है इनको बाहर निकालने का ठीक है एक logic यह हो सकता है कि यह बाकि सारे directly sun के आसपास चक्कर लगाते हैं जबकि moon earth के around चक्कर लगाता है इंडिरेक्ली वो भी sun के चक्कर लगा ही रहा है पर उसका जो में करता धरता है मतलब जो उसके लिए important वो कौन है अर्थ है ना तो ऐसे भी आप कह सकते हो वरना यह logic तो है कि भाई यह स्टार है बाकि सारे planets है ठीक है चलिए अब आप मैंसे कुछ लोग यहां पर आ जाएंगे मेरे को बोलेंगे कि सर फ्लूटो को तो प्लानेट की कैटेगरी से हटा दिया है इसलिए मैंने दूसरो लॉजिक दिया भाईया कि sun के आसपास कौन चक्कर लगाता है और अर्थ के आसपास कौन लगा प्लूटो सन के पास तो चक्कर लगा रहा है कि कहीं और ही निकल गया चक्कर लगाने है तो उसी पारक में न भाई इत्ता तो मानोगे चलिए डॉग और बिच कुक कॉक और हैं काव और बफेलो का जोड़ा होता है क्या नहीं सर लेकिन दोनों कारे एक करती हैं पर जोड़ नहीं होता काव का जोड़ा होता है बहुत लोग बुलक कहते हैं बुल भी कहते कुछ लोग तो इसलिए काव और बफेलो जो की मौसेरी बहने हैं ऐसा आप कह सकते हो उनका जो यहां पर गो बना है पेर वो अपना और बनाउट होगा बाकी सब का पूरा कपल कपल है तो यहां पर देखोगे तो यहां पीश्फुल कोइट क्या है सिनॉनिम सकते हो जो पीश फुल होता इंसान वो कोई रहता है जो smallest तब सकते हो वाउन्ट और डिजयर भी सेनॉनिम कह सकतें बोर और लेंड करने को आप सेनॉनिम्स नहीं कह सकते ठीक है तो इसलिए यह हमारे क्य हो जाएंगे भाई साहब और वन आउट हो जाएंगे बॉरो और लैंड करने को आप सिनॉनिम नहीं कह सकते बाकी सारे लगबक सिनॉनिम ही होंगे ठीक है है ना चलिए तो वो हमारा जवाब होगा सिक्स्थ क्वेश्चन का सेवंध क्वेश्चन इस सेंग वॉयलेट इंडीगो ब्लाक ग्रीन यलो औरेंज रेड इसमें से कौन सा और वन आउट होगा सर अगर आपने पड़ा हो अपने जो यह क्या कहते उसको पनियार जो बारिस की बारता अगर आपने देखा हो तो रेंबो में कलर पैटन क्या होता्तर विबग्योर होता है जिसका फुल फॉर्म क्या होता है वॉयलेट इंडीगो बिलू ग्रीन विबग्योर होता है न गर-यह अरम तो उस पैटन को जदी हम देखें तो इधर ब्लू स्टांड मीक्योर ब्लाक दिया है तो अगर आप rainbow के colors की list बना रहे हैं तो black उसमें क्या है odd one out है is this clear black की जगह क्या होना चाहिए था blue होना चाहिए था लेकिन उन्हें गरत लिखा है इसलिए हमारा जवाब होगा यहां पर black चलिया आठवा प्रस्ण कह रहा है city town district village टावल है शहर टाउन डिस्ट्रिक विलेज आर जोग्रेफिकल बाउंडरी ओफ पर्टिकुलर लोकालिटी यू कैन से था ठीक है लेकिन टावल का भाई यह तो सब बाथरूम का सामान इन्होंने गाउं चौराहे पर फेक दिया है तो गलत बात है यह अपना क्या है यह अपन आशा होगी उसके साब से तो टावल यहां पर कहीं भी नहीं आ रहा है इन सब जगाओं पर यूज होता होगा पर फिलाल तो कहीं नहीं आ रहा है चलिए रीडर राइटर प्रिंटर पब्लेशर अब इसमें देखो क्या होगा और वन आउट तो सर यह जो राइटर इसको पब्लिश करता मनलब अपने पब्लिकेशन हाउस के अंडर उसको पब्लिश करता है जो रीडर है वो उसको अंत में पढ़ेगा तो प्रोबाबली रीडर का यहां फिलहाल कोई काम नहीं है जब किताब पूरी बन जाएगी जब यह जनाब लिख लेंगे यह जनाब और फिर यह उसे पब्लिस कर देंगे अपने पब्लिकेशन हाउस के अंडर तब जाके कहीं रीडर का काम शुरू होता है तो मेरे हिसाब से यहां पर जो रीडर है वो एक और वन आउट हो सकता है चलिये स्क्रीन क्लियर को हमने और वन आउट कहां पर कैटेगरी में रखा attractive pretty beautiful marvelous repulsive अब इसमें अगर आप देखें तो यह सारे क्या है किसी के तारीफ करने के लिए यूज किये जाने वाले शब्द है accept this word what is the word sir the word is repulsive जिसको हम किसी की तारीफ करने के लिए शायदी कभी यूज करते होंगे ना तो चलिए तो हमारे साथ से repulsive जो word है it is odd one out वो यहां पर नहीं आना चाहिए चलिए रिपल से वर्ड का मीनिंग आप में से जिसको पता है जबर कमेंट सेक्षिन में लिख देना कि सर हमारे साब से यह होता है हमारा भी थोड़ा ग्यान वर्धन हो जाएगा हम भी थोड़ा सीख जाएंगे वाट इस रिपल से चलिए 11th question starts from starts focusing on numbers चलिए 26 38 50 62 76 86 and 98 चलिए अब यहां पर आगर आप देखेंगे पाटन क्या बनना चाहिए देखो मेरे साफसे 26 में 12 जोड़ोगे तो कितना आएगा 38 आएगा च्छे और दो आट एक और रिख दो 38 में 12 जोड़ोगे कितना आएगा 38 में 12 अगर हम add करेंगे तो 50 मिलना चाहिए बहुत बड़ी है पैटन आपने सही पकड़ा है यहां तक तो कि इसमें अगर आप 12 जोड़ेंगे तो 50 आएगा 50 में 12 जोड़ेंगे 62 आएगा ठीक है तो और 86 में अगर 12 जोड़ेंगे तो जवाब आएगा 98 ठीक है तो यहां पे 74 जहां होना चाहिए वहां लिखने वाले व्यक्ति ने 76 लिखा है तो 74 को हम या उस नंबर 76 को हम और वन आउट मानेंगे मामला जी सर अच्छा बहुत लोग क्या बोलेंगे सर यहां पर कि सर अगर आप देखो और वन आउट हमने हाइलाइट किया चलिए 67 65 62 57 55 53 50 & 47 यह अपने नंबर है और अपनको बताना है इसमें से और वन आउट कौन सा होगा चलिए कैसे पता लगाएंगे सर 67 में से अगर आपने दो माइनस किया तो आपको 65 मिलता है बिलकुल ठीक 65 में से आपने 3 माइनस किया तो आपको 62 मिलता है फैर एनफ 62 में से आपने 2 माइनस किया आपको 60 मिलेगा 60 में से आप 3 माइनस करेंगे तो आपको 57 मिलेगा 57 में से 2 माइनस करेंगे 55 मिलेगा 55 में से 3 माइनस करेंगे तो 52 मिलना चाहिए लेकिन उन्होंने 53 लिख दिया है विच मींस अगर हम आगे पैटन को कंटिन्यू करें 52-2 is 50 पैटन इस गोइंग फाइन फिफ्टी माइनस 3 शुट भी 47 तो कुल मिला के जो टुटती यहां पर दिख रही है वो 53 के मामले में दिख रही भाई है क्योंकि 53 आना था पर लिखने वाले ने 54 लिख दिया 52 लिखने वाले ने 53 लिख मतलब वहां पर 53 उस पर्टिकुलर सेट जो लॉजिक अपन चला रहे हैं टू और थ्री के गाप का उसको फॉलो नहीं कर रहा है तो स्क्रीन को क्लियर करके उसे अलविदा कहने का टाइम है 53 को भाईया आप बोलेंगे कि आप और बनाउट है चलिए अब देखिए यहां प भाईया जो की फाइफ की मल्टिपल नहीं है तो इनको हम इस समुह से बोलेंगे कि आप और बनाउट है कि पर बाहर चले जाए ठीक है कई पर इंसान के ज्यादा सोचता है कि सर्फ 15 25 का गैप देखो 10 का है 2545 का बीस का है तो यह 20 का बीच में कहां से आगया इसको हटाओ ऐ इसा नहीं है find out for more general pattern जो कि सब फॉलो करो जो से आप अगर आप देखेंगे 72 is the only one which is not for not a multiple of 5 तो प्रोबाबली वो हमारा बेस्ट बेट है और बन आउट होने का चलिए फॉर्टींथ वन कह रहा है टू फाइव टेन सेवंटीन ट्वेंटी सिक्स थर्टी सेवन फॉर्ट फिफ्टी सिक्स्टी फोर एटी टू और वन जिरो वन चलिए अब यहां पर आप देखेंगे तो मैंने जब शुरू में द 17 और 26 में गाप कितना होगा सर 9 होना चाहिए प्रोबाबली येस 26 और 37 में गाप कितना 11 का इन में ग्राप 13 का यहां गाप होना चाहिए 15 का नेक्स्ट और नंबर 50 तो यह होना चाहिए कितना 65 ठीक है नेक्स्ट गाप होना चाहिए 17 का विच्छुट गिव यू 82 करेक्ट और नेक्स्ट गाप होना चाहिए 19 का विच्छुट गिव यू 101 तो जहां आना चाहिए 65 जनाब ने लिख दिया है 64 which is a error and this 64 is the odd one out यहीं पे गलती हुई है बाकी सब में अगर आप चेक करेंगे तो वह और नंबर इंक्रीजिंग वैल्यू और नंबर के साथ गाप बढ़ते जा रहा है तो वह हमारे जवाब में बिल्कुल सही बैठ रहे हैं पर यह 64 थोड़े से गलत आ गए हैं ठीक है चलिए कि नेक्स देखो दो तीन पांच अब यह जो पिछला वाला था उसी का लॉजिक जो मैं बोला था प्राइम नंबर वाला वो दिखो यहां पे कितना प्रेट बेट रहा है थेंप्रायम है तराifty के तो भाइय दो फैक्टर 3 और 5 यहीं बैठे हैं वही लोग बल देंगी गव नमबर इन इटसेल्फ इस और वन आउट तो हमारा अंसर हो जाएगा 15 किलियर जी सर्चल यह स्क्रीन यहां पर 15 सवाल समाप्त अब यह कुछ बड़े बड़े नमबस आए हैं 725, 871 और यहां पर आप देखोगे 642 अच्छा पैटन क्या चेक करोगे यह देखो पैटन देखो यह कितना बढ़िया पैटन है 7 में से 2 माइनस किया तो 5 मिलता है 5 लिखा है 8 में से 7 माइनस किया 1 मिलता है 1 लिखा है 6 में से 4 माइनस किया 2 मिलता है 2 लिखा है 9 में से 5 माइनस किया 4 मिलता है 4 ही लिखा है लिखने वाले ने ठीक है 8 में से 6 माइनस करेंगे 2 मिलता है जनाब ने 3 लिखा है और 7 में से 3 माइनस करने पे 4 मिलता है जनाब ने 4 लिखा है 5 में से 4 माइनस करने पे 1 मिलता है कुल मिला के जोड घटा के यह जो 863 है इन जनाब ने पैटन नहीं फॉलो किया जिसमें दो नंबर जो पहले हैं उनको माइनस करने पे जो रिजल्ट आएगा वो तीसरे नंबर के रूप में लिखा गया है वो यहाँ पे पैटन नहीं फॉलो कर रहे हैं इसलिए हमारा समाप question number 17 देखिये 16 36 84 81 1144 96 what is the pattern so this is 4 square this is 6 square this is 8 square this is 9 square this is 10 square this is 1200 square and this is 14 square now all the numbers are square of one number like some number यह तो clear है सारे squares है फिर odd one out कैसे चुना जाएगा तो square किसके हैं तो बाकि सारे squares even number के हैं except 81 81 is the only number which is a square of a odd number जो कि हमारे odd one out या odd person out की category में perfectly fit बैठता है तो 81 हमारा यहां पर odd one out होगा reason being कि square तो सभी है पर लेकिन वो odd number का है बाकि सारे even number के हैं चलिए सवाल नमबर 18 231 352 वही बात जो भी अपन solve कर रहे थे कि भाई या second minus first करके देखो one मिलेगा one लिखा है five minus three करके देखो two मिलना है two लिखा है seven minus four करोगे three मिलना है three लिखा है two minus five या five minus two जो भी आप कर रहे हो ठीक है सब्ट्रैक करने पर आना चाहिए three पर उन्हेंने कितना लिखा है चार लिखा है में भी ये गल्दी हो सकती है six eight minus six करोगे आपको मिलेगा two वही लिखा है eight minus seven करोगे one लिखा है nine minus eight करोगे one लिखा है ठीक है तो अगर आप यहां पर देखो two minus five करने पर माइनस three आ रहा यहनोंने प्लस four लिख दिया बाकी सब में तो वही पैटन है second minus first ठीक है यहां पर अगर मैं उसको भी ignore कर दो तो भी माइनस करने पर थी आ रहा है जबकि जनाब ने फोर लिखा है तो दो मेरे को indication मिल रहे हैं कि भाईया यहां पर कुछ ना कुछ गड़बड है चलिए तो आपने five twenty four जिसको सब्ट्राक करने पर माइनस three आ रहा है इसको अपने अंसर के रूप में मार्क किया अपन करेंगे स्क्रीन को clear easy question था question number 19 देखते हैं 726 63 124 217 342 and 511 अब यह देखो पैटन यहां पर बहुत interesting है कैसे 7 is two cube minus one right बात तो सही है 26 is so 26 अगर हम ऐसे देखेंगे तो probably किसका cube होता है 3 cube minus one that is 27 minus one right yes sir तो आपने लिखा यहां पर three cube minus one is 26 63 is four cube minus one 124 is five cube minus one two one seven is six cube that is two one six plus one थोड़ा सा मेरे को यहां पर लगा कुछ तो अलग चल रहा है seven cube is 343 minus one करोगे 342 मिलेगा eight cube is five one two minus one करोगे 511 मिलेगा तो कुल मिला के अकेला के two one seven ही है जिसको आपने किसी के cube में add करके पाया है बाकि सब में आपने cube को सब क्यूब में से one subtract किया है ठीक है ना तो इसलिए इसको अपन अपना odd one out मान के यहां पर highlight कर रहे है कि two one seven is not following the pattern of subtracting one from the cube of the number ठीक है बलकिनों ने plus one कर दिया है तो two one seven को अपन अपना यहां पर odd one out मान के highlight कर रहे है चलिए probably हमारा 19th question के साथ आ जाए है अपन last question पे अब यहां पर आप देखोगे आपको मिल रहे हैं बहुत सारे numbers आपको बताना यहां पर कौन सा है अपना odd one out six twenty four six one twenty two one zero three thirty six जो पहली चीज़ में इनको दिमाग में आ रही है इस सिक से डिवेजिबल है सिक से डिवेजिबल है यह भी है बहुत असान यह बिए two one zero is also divisible by six करके देखो साथ छेती आठारा छे पंजे ती साम बिलकल three thirty six six five thirty six six thirty six जो पान सो पांच है इसको अगर मैं six से डिवाइड करू six eights are forty eight twenty five ना डिवाइड नहीं हो रहा है तो अकेला यह पान सो पांच है which is not a multiple of six ऐसा लिख सकते हो या फिर आप यह बोल सकते हो it is not divisible by six hence this would be our odd one out दो नहीं सेंटेंस है 505 is in the list of numbers is not divisible by six one logic second five zero five is not a multiple of six दोनों बातें एक ही चीज़ कर रहे करती है एक ही नॉलिज को टांसवर करती है कि दोनों के इसमें आप six के multiple six से डिवाइब होने वाल numbers की बात कर रहे हो तो इसलिए यहां पर 505 is the odd one out and i think this was the last question of the exercise yes थोड़ा जल्दी हो गई exercise क्योंकि चीज़ें इतनी ज्यादा मुश्किल नहीं थी पर जितनी ज्यादा आप इसकी practice करेंगे उतना better आप इसमें बनते जाएंगे उतना क्विक कम टाइम में आप चीज़ों को कर पाएंगे ठीक है चलिए session end करने से पहले बहुत important जानकारी जो कि आपको याद रखनी है जब भी आप management के साथ जुड़ेंगे सबसे पहली बात तो यह अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज जल्दी subscribe कर लो क्योंकि हमारे जो भी लेक्टर वीडियो आप तक पहुंचाए जाते हैं उनके notifications आपको मिलते रहेंगे तो आप उनके साथ touch में रहेंगे आपको पता चलता रहेगा टीचर ने कितना कोर्स कवर कर लिया है एक चीजी है second thing हमारे पास more than 40,000 वीडियो है हमारे YouTube channel पे it's a ocean of educational knowledge लेकिन बहुत विद्यारती अपने सही वीडियो तक नहीं पहुंच पाते हो फिर उनको लगता है कि टीचर ने यह चीज़तों पढ़ाई नहीं जबकि यह सत्य नहीं है टीचर ने सारी चीज़े पढ़ाई है सारे वीडियो अविडियो अविलेबल है बस वह अल्गॉरिथम ऐसा होता भ को हमने अलग-अलग क्लाशिफाई कर दिया सेकेंड इस क्लाशिफिकेशन के अंदर जब आप जाएंगे आपको चाप्टर वाइस सेशन वाइस टीचर वाइस टाइप और वीडियो वाइस बहुत सारा क्लाशिफिकर मिल जाएगा आप इजीली अपने सब्जेक्ट और बहुत बेनिफीशल आपके लिए देन अगर आप हमें शोशल मीडिया पर फॉलो नहीं करते हैं तो हमें फॉलो करिए क्योंकि हमारे सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पे आपको दी जाती है डिफ्रेंट बोर्ट्स आंड स्टेट बोर्स की इंफॉर्मेशन जो भी सर्कुल से भी इनी प्लाटफॉर्म प्रे अप्लोड किये जाते हैं तो आप वहां से वो भी देख सकते हैं हमारे इनोट्स और इबुक्स को यदि आप रोक्योर करना चाहते हैं तो उसके दो सरल रास्ते पहला डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उस लिंक को तो भी आप डिरेक्ली वहीं पहुंच जाएंगे जहांपे नोट्स और बुक्स को प्रोक्योर किया जा सकता है बिना किसी जादा हसल के ठीक है चलिए तूबर्स दी एंड हमारे सारे वर्टिकल्स आपको रेगुलरली हाई कॉलिटी एजूकेशन प्रोवाइड कराते रहे है वह आप हम पर छोड़ दीजिए बिलकुल चिंता मत कीजिए आप पूरी शिद्दत लगानों मेहनत से पढ़ाई कीजिए ताकि आपके भी अच्छे अंका एक्जामिनेशन में और आप इन विद्ध्यारतियों जैसे हमारी वेबसाइट पर फीचर हो सकें तो कि मेहनत कर होगे तो सफलता जरूर मिलेगी अपना ध्यान रखें अच्छे से पढ़ाई करें माबाब की सेवा करें फ्रेंशन फामडी को सपोर्ट करें और येस टेक वेरी गुट कियर आफ यहल्प सी यू नेक्स सेशन कुछ नया सीखेंगे कुछ मज़ा से सीखेंगे आप बस अप करें बबाई